भर्ती निकले तो इम्तिहान नहीं, परीक्षा हो तो परिणाम नहीं, और परिणाम निकले तो ज्वाइनिंग का कोई नाम नहीं। आखिर क्यों युवाओं का कोई सम्मान नहीं? आखिर क्यों जुल्म सबसे ज़्यादा ज्यादती, सबसे ज़्यादा हक तलफी किसी के साथ हुई है तो वो दो समाज है, मुसलमान और दलित। का बेटा डेढ़ लाख रुपए का एविएटर लगा के हेलीकॉप्टर से उतर के ऐसे हाथ लगा हिलाता है तो दलित लाठी खाएगा, दलित मुकदमे खाएगा, दलित नारे लगा और अपर कास्ट के लोग हेलीकॉप्टर से उतर के बढ़िया सा चश्मा लगा करके जनता का अभिवादन स्वीकार करेंगे और फिर एसी में बैठ कर गरीब बच्चे पढ़ नहीं पाते वहां से। सरकारी स्कूल बनवाएंगे, इंटर कॉलेज बनवाएंगे, डिग्री कॉलेज बनवाएंगे शिक्षा के लिए। बेरोजगारों के लिए तमाम जमीनें पड़ी हुई है, देखा है हम लोगों ने। उस पर
मौजूद हैं आजमगढ़ जिले के दीदारगंज विधानसभा में और हमारे साथ मौजूद है आज़ाद समाज पार्टी और राष्ट्रीय ओलमा कौंसिल के प्रत्याशी हैं ये आमिर रशादी जी। आमिर जी, स्वागत है आपका Dalit Times में।
हुजैफा आमिर रशादी नाम है साहब मेरा। मैं राष्ट्रीय ओलमा कौंसिल व भीम आर्मी का संयुक्त प्रत्याशी हूँ, जो यूडीए बनाया था मौलाना आमिर रशादी साहब ने, जो हमारे अध्यक्ष हैं उलेमा काउंसिल के, उनका प्रत्याशी हूँ मैं इस सौ पचास दीदारगंज विधानसभा में।
आमिर जी, बात की जाए कि ये जो विधानसभा रहा है, यहाँ पर देश की आज़ादी के बाद से ये सीट रिजर्व मानी जाती है। इसके बाद अब 2017 2017 के चुनाव में बसपा यहाँ पे आई थी, तीनों मैदान में है, त्रिकोणीय मुकाबला हो चुका है, तो क्या कुछ चुनौतियाँ आप समझ रहे हैं?
2017 में जो यहाँ पे विधायक बने वो हमारे रहमो करम पे बने।
जी।
हम लोगों ने उनको विधायक बनवाया, अध्यक्ष जी ने विधायक बनवाया, मौलाना साहब ने, पर वो हमारे नहीं हुए तो जनता के क्या होंगे। पंद्रह साल एमएलए रहे, विधानसभा के स्पीकर रहे, उन्होंने एक ईंटा नहीं लगवाया गांव में। मुख्यमंत्री के बाद का दर्जा होता है, चाहते तो दीदारगंज को टोक्यो बना देते, मगर एक काम नहीं किया साहब उन्होंने। तो आज इस विधानसभा में आने का मेरा मकसद सिर्फ ये था कि यहाँ के युवाओं ने, ये नौजवानों ने मुझको बुलाया, क्योंकि आजमगढ़ ज़िले की सबसे पिछड़ी विधानसभा ये है, जहाँ पर कोई बुनियादी सहूलियत नहीं है। इस क्षेत्र को बदलने के लिए, यहाँ पे काम करने के लिए हम लोग आए हैं।
आ, क्या कुछ मुद्दे हैं, क्या क्या मुद्दों को लेकर के आप लोगों के बीच में जा रहे हैं और मेन मुद्दे आपके क्या है इस चुनाव में?
जनता किसे वोट करे और क्यों करे? जो लोग प्रत्याशी हैं मैदान में, उनके पिताजी पंद्रह साल रहे, मैंने बताया आपको विधायक, उसके बाद दो पार्टी के और प्रत्याशी हैं। सत्तर साल, बहत्तर तिहत्तर साल हो गए तकरीबन हिंदुस्तान को आज़ाद हुए। आप चलिए, मैं आपको इलाकों में लेके चलता हूँ। यहाँ पर चार बुनियादी चीज़ें होती हैं जनता की, सड़क, स्वास्थ्य, शिक्षा, रोजगार। इन चारों को छोड़ करके।
एक काम नहीं हुआ है इन चारों पे, कोई किसी ने काम नहीं किया। आप मेरे साथ अभी आ रहे हैं गाड़ी से सफ़र करके, आपने देखा होगा कि सड़कों का क्या हाल है यहाँ पे।
बुरा, बहुत बुरा हाल है सर।
ये हाल है सड़कों का कि अगर पेशेंट को अस्पताल लेके जाया जाए तो वो रास्ते में दम तोड़ दे। हम लोग गाड़ियों से चल रहे हैं, हमारी कमरों में दर्द शुरू हो गया कमर में। आम जनता जो साइकिल से चलती है, मोटरसाइकिल से चलती है, उनके क्या हाल होते होंगे साहब। आप स्वास्थ्य की सेवाएं देख लीजिए, यहाँ पे एक ढंग का अस्पताल नहीं है, एक सीएचसी है, वहाँ पर आप जाकर के देखिए, वो जाएंगे तो आपको देखने में भूत बंगला लगेगा। जिस तरह की उसकी इमारतें हैं, मरम्मत नहीं की गई उसकी, काम नहीं किया गया उस पर। एक बस स्टॉप बनाया गया साहब कुशल गांव के पास, वहाँ से आज तक एक सरकारी टैक्सी बस नहीं चली, कोई ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटी नहीं है। रात के छः बजे के बाद अगर किसी को इमरजेंसी पड़ जाए गरीब आदमी को, जिसको अस्पताल लेके जाना हो आजमगढ़ हेडक्वार्टर, तो अगर उसके पास गाड़ी ना हो तो लोग बताते हैं कि चरपाई पे पैदल ले, ले चरपाई पे लेके गए हैं लोग अस्पतालों में, और रास्ते में मरीजों ने दम तोड़ दिया। ये युवा टहल रहे हैं, ये सब बेरोजगार हैं। सरकारी बंजर ज़मीनें देख लीजिए आप, पड़ी हुई हैं तमाम, क्या उस पर कोई इंडस्ट्री नहीं लग सकती थी? उनको रोजगार मिलता? एक सरकारी इंटर कॉलेज नहीं है फुल्ली गवर्नमेंट दीदारगंज में, एक जीजीआईसी नहीं है गर्ल्स गवर्नमेंट इंटर कॉलेज। मैं अगर आप आया हूं मैदान में युवाओं के बुलाने पर तो कुछ विजन लेके आया हूं, कुछ सोच लेके आया हूं। हम इस सोच से आए हैं, इस विजन से आए हैं कि जो बच्चे हमारे टहल रहे हैं छोटे नन्हे मुन्ने, इनकी उंगली पकड़ के मैं इनको शिक्षा देना चाहता हूं, इनको स्कूल लेके जाना चाहता हूं। ये जो हमारे नौजवान खड़े हैं, इनके कंधों पे हाथ रख के इनको रोजगार देना चाहता हूं। और जो हमारे बुजुर्ग खड़े हैं, इनके स्वास्थ्य के लिए, इनकी अच्छी सुविधा के लिए, इनके बुढ़ापे में इनकी छड़ी बनना चाहता हूं, इनकी लाठी बनना चाहता हूं, ताकि इनको किसी तरह की कोई दिक्कत ना आए, स्वास्थ्य की सारी सुविधाएं रहें।
आमिर जी, आपके विधानसभा में मैं गया था, मैं लोगों से मैंने बात भी किया, आपके विधानसभा में मैं गया था और लोगों से मैंने बात भी किया था, तो आमिर रशादी का नाम सुर्खियों में है। आपकी क्या स्ट्रेटजी है, लोगों को कैसे आप आकर्षित करेंगे अपनी ओर?
स्ट्रेटजी ये है साहब कि हम लोग आंदोलन की कोख से जन्मे हुए लोग हैं। ऐसा नहीं था कि विरासत में मिल गई, हमारे बाप दादा विधायक रहे, मुख्यमंत्री रहे, फिर मिनिस्टर रहे। हमारे वालिद जो उलमा काउंसिल के अध्यक्ष हैं मौलाना आमिर रशादी साहब ने एक बड़ा संघर्ष किया है तेरह चौदह सालों में। 2008 में उलमा काउंसिल इस्टेब्लिश हुई। जिस ज़िले में हम लोग बैठे हुए हैं, इसी ज़िले में फ़र्ज़ी इनकाउंटर के नाम पर नौजवानों को मारा जा रहा था, फ़र्ज़ी केसेस लगा करके। उसके बाद मुझको लगता है कि आज़ाद हिंदुस्तान का एक बड़ा मूवमेंट हम लोगों ने किया था जंतर मंतर पे। कई ट्रेन बुक करके हम लोग लेके गए थे यहाँ से।
जब इन नौजवानों को जो पढ़ने लिखने वाले छात्र थे, उन पे फर्जी मुकदमे लगा के उनको मारा जा रहा था। और बड़े बड़े सियासतदान मौजूद थे। पूरे पूर्वांचल में आजमगढ़ में एक से एक दल बल बाहुबल वाले लोग थे, मगर किसी की माँ ने दूध नहीं पिलाया था कि उन फर्जी गिरफ्तारियों के खिलाफ, इनकाउंटरों के खिलाफ बोल सके, लड़ सके। आजमगढ़ के स्वाभिमान को बचाने के लिए, आजमगढ़ के नाम को बचाने के लिए हम लोगों ने संघर्ष किया था। चौदह साल से संघर्ष कर रहे हैं। अध्यक्ष जी आमिर रशादी साहब का एक बड़ा योगदान रहा है ज़िले की छवि को बनाने में, उसको स्वच्छ करने में। तो मुझे उम्मीद है कि आजमगढ़ की जनता, दीदारगंज की जनता उस संघर्ष को देखेगी। तो अभी तो शुरुआत की है साहब, अभी तो बहुत से लोगों के पसीने छुटवाने हैं, जिन लोगों ने अपने बाप की बपौती समझ रखा है राजनीति को और राजनीतिक विरासत को ये समझते हैं कि हम कुर्सी पर बैठेंगे और जनता नीचे बैठेगी, अब ये नहीं चलेगा। बाबा साहब ने जो संविधान बनाया था, मान्यवर कांशी राम ने जो बात कही थी, कांशी राम साहब ने कहा था कि जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी, और उन्होंने कहा था कि दलित मुस्लिम करो विचार, कब तक सहोगे अत्याचार। तो उसी लिगेसी को आगे बढ़ाने हम लोग आए हैं। जिस तरीके से अपार जन समर्थन मिल रहा है हमारे दलित साथियों का, पीछे खड़े हैं आप देख सकते हैं। तो ये सोच अब लोगों के अंदर पैदा हो रही है कि सबसे ज़्यादा जुल्म, सबसे ज़्यादा ज़्यादती, सबसे ज़्यादा हक तलफी किसी के साथ हुई है तो वो दो समाज हैं, मुसलमान और दलित, उनके साथ अन्याय हुआ है। और इस वक्त जो सबसे बड़े अपोजिशन के नेता बने हुए हैं अखिलेश यादव साहब, उन्होंने सबसे गठबंधन कर लिया, एक परसेंट, दो परसेंट, तीन परसेंट, चार परसेंट वालों सबसे कर लिया, मगर बीस परसेंट की आबादी वाला हमारा समाज और तकरीबन अराउंड दस बारह परसेंट की आबादी वाला दलित समाज, उनके साथ अपमान किया। हम लोग सम्मान के भूखे हैं, हमें सीट से कोई मतलब नहीं था। आप सम्मान देते तो हम आपके लिए आते आपके साथ।
आपके क्षेत्र का जातीय समीकरण है, क्या कुछ कहता है, कितने परसेंट लोग हैं यहाँ पे और कितना अपार समर्थन आपको मिलने वाला है?
देखिए साहब, बीएसपी की बात होती है, अब वो दलितों की पार्टी रही नहीं। मिश्रा जी पार्टी चलाते हैं, उनका बेटा डेढ़ लाख रुपए का एविएटर लगा के हेलीकॉप्टर से उतर के ऐसे हाथ लगा जाता है, तो दलित लाठी खाएगा, दलित मुकदमे खाएगा, दलित नारे लगाएगा, और अपर कास्ट के लोग हेलीकॉप्टर से उतर के बढ़िया सा चश्मा लगा करके जनता का अभिवादन स्वीकार करेंगे और फिर एसी में बैठ करके काजू और बादाम खाएंगे। तो ये समझ लिया है दलितों ने और हमारे समाज ने कि जो हमारी लड़ाई को लड़ रहा है, जो हमारे लिए संघर्ष कर रहा है, जो हमारे लिए लाठी खा रहा है, गोली खा रहा है, मुकदमा खा रहा है, जेल जा रहा है।
अब ये जनता उनके साथ रहेगी। लोगों की रोज़मर्रा ज़िंदगी की चीज़ों की बात कर रहा हूँ।
तमाम आपने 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 तमाम मुद्दे बताए हैं। अब ऐसे में दस तारीख को जो चुनाव के नतीजे आने वाले हैं, अगर आप इस विधानसभा से जीतते हैं तो क्या कुछ अहम मुद्दों पे आपने काम रखे हैं जो सबसे पहले आप कर, करवाएँगे?
और पूरा रोड मैप बनाया हमने साहब। एक एक कॉलेज घुमाओ यहाँ पर, जो प्राइवेट चल रहे हैं। गरीब बच्चे पढ़ नहीं पाते वहाँ से। सरकारी स्कूल बनवाएँगे, इंटर कॉलेज बनवाएँगे, डिग्री कॉलेज बनवाएँगे शिक्षा के लिए। बेरोजगारों के लिए तमाम ज़मीनें पड़ी हुई है, देखा है हम लोगों ने, उस पर इंडस्ट्रीज़ लगाएँगे। जो कुछ पॉलिसीज़ बनाई गई थी, उसके तहत इंडस्ट्रीज़ को इस्टेब्लिश किया जाएगा और ऐसा कुछ किया जाएगा कि हमारे युवाओं को पलायन ना करना पड़े। स्वास्थ्य की जो बिगड़ी स्वास्थ्य व्यवस्था है, पूरी कोशिश करेंगे कि हर ब्लॉक के आसपास एक बढ़िया अस्पताल हो, ताकि स्वास्थ्य में हमारे बुज़ुर्गों को दिक्कत ना आए कोई। सड़कों का हाल आप देख लीजिए, पहला काम होगा सड़कों को दुरुस्त कराना। पूरे क्षेत्र की सड़कें, पता ही नहीं चलता कि गड्ढा है कि सड़क है, गढ़ाई बन चुकी है, पानी भरा हुआ है। सड़कों को दुरुस्त करवाएँगे और जब युवा विधायक बनेगा ना, सरकार किसी के रहे, मुख्यमंत्री कोई रहे, हलकिया में हाथ डाल के मुख्यमंत्री के, स्पीकर की टेबल पे चढ़ करके दीदारगंज के हक को, दीदारगंज के फंड को छीन करके ला करके यहाँ पे काम करने का काम करेगा। के साथ हम लोग आए हुए हैं और युवाओं से मैं कहना चाहता हूँ कि भर्ती निकले, भर्ती भी, भर्ती निकले तो इम्तिहान नहीं, परीक्षा हो तो परिणाम नहीं, और परिणाम निकले तो ज्वाइनिंग का कोई नाम नहीं। आखिर क्यों युवाओं का कोई सम्मान नहीं? आखिर क्यों युवाओं का कोई सम्मान नहीं? तो जितने दल हैं उनसे मैं कहना चाहता हूँ, चाहे वो सपा, बसपा, कांग्रेस, कोई भी हो, भाजपा, कि अब दलित युवा या मुस्लिम युवा या अदर युवा अब आपकी दरी नहीं बिछाएगा, आपके लिए कुर्सी नहीं बिछाएगा। अगर तुम कुर्सी पर और खाट पे बैठोगे तो तुम्हारे बगल में कुर्सी डाल के बैठेगा और अपने हाथ में बागडोर लेगा, अब नीचे बैठ के नारे नहीं लगाएगा।
चुनाव चिन्ह बल्ला है आपका, और क्या लग रहा है कि सात तारीख को इसी बल्ले से सिक्सर लगेगा या फिर विकेट गिरेगा?
बिल्कुल जनता से आप पूछे, लोग कह रहे हैं भाई क्या मारना है बल्ले से? ये सारे लोग ऊर्जा है इनके अंदर, इस जोश के साथ कि सारे लोग एक एक छक्का मारेंगे, इतना रन बनवा देंगे कि आपके भाई की बाउंड्री इस बार पार होने जा रही है। और सिर्फ पूरे क्षेत्र में बल्ला चल रहा है, पूरे देश में खेला हो रहा है, तो दीदारगंज में भी खेला हो बे और बल्ला चलेगा। सारे लोग चौका और छक्का मार करके इस बार अपने आपके भाई की बाउंड्री को पार कराने का काम करेंगे।
ये थे हमारे साथ आमिर राशिद जी। इनका साफ तौर पे कहना है कि इस चुनाव में इनका चुनावी चिन्ह है बल्ला, उससे सिक्सर मारेंगे और दीदारगंज विधानसभा में एमएलए बनकर आएंगे। कैमरामैन राजेंद्र के साथ मैं संदेश सक्सेना, Dalit Times.